धन्धन सत्य गूरु तेरा ही आसरा धन्धन सत्य गूरु तेरा ही आसरा धन्धन सत्य गूरु तेरा ही आसरा हे MS जी आप जी से अर्दास है कि हमारे MS जी संद गुरुमीत राम रहीम सिंग जी इंसां हमारे गुरु हम सब के बीच देह रूप में जल्दी से जल्दी आएं और हमें अर्बो गुना खुशियां बक्षें जी धन्धन सत्य गूरु तेरा ही आसरा तो रहानी सत्संग किसे कहा जाता है यहाँ एक मालिक सुप्रीम पावर ओम हरी अल्ला गौड खुदा रब की चर्चा हो उसके बारे में रीत क्या है कुरीती क्या है सच क्या है जूट क्या है यह सुनने को मिले उसी का नाम रुहानी सत्संग है पर एक और बात किया यह सब सुनने को मिले पर बदले में कुछ भी दाम ना देना पड़े तो सत्संग यहां एक मालिक की चर्चा होती है यहां परिम्पिता प्रमात्मा इश्वर से अल्ला राम से मिलने का ढंग बताया जाता है तो भजन के अनुसार शब्द नजम के अनुसार आपको समझाएंगे जिस नाम का लिया सहारा उसे काल बलीने न मारा भव सागर ये गहरा है भारा बिन मांजी न मिलता कि नार ये संसार भै का सागर है यहां कामबाशना क्रोध लोब मो अंकार मन माया की लहरी उठती रहती हैं और आत्मा रूपी जीव इन लहरों में डगमग डगमग गोते खाता रहता है ऐसा लगता है डूबेगा ऐसा लगता है तर जाता है यानि इनसान अपनी जिन्दिगी में कई बार मरता है और कई बार पुनर जीवत हो जाता है जीते जी मर के जीवन हासिल करना बड़ा ही दुखदाई है दुनियावी निगासे बहुत ज्यादा टेंशन आती है दुख आता है चिंता आती है तो जीते होते हुए भी इनसान मर जाते है उस चिंता से मुक्ती मिल गई चिंता से आजाद हो गई तो फिर से ऐसे लगता है कि जीवन मिल गया तो यू जिंदगी में पता ने कितने बार इनसान के साथ होता है तो ये रोज-रोज के मरने से रोज-रोज के मरने से तरफने से चुटकारा अगर आप हासिल करना चाहें तो वो किया जा सकता है और उसके दिए ओम हरी अल्ला गौड खुदा रब का नाम है भगती का वो तरीका है अगर उसका जाप करो अगर उसका अभ्यास करो तो आप जन्न मरन से अजाद हो सकते हैं और जीते जी आपके गम, दुख, दर्द, परेशानियां, बीमारियां खत्म हो सकती हैं देश विदेश की तमाम ख़परों से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें सच कहूं और वेल आइकन प्रेस करके पाएं हर लेटेस्ट अपदेट सबसे पहले